दोस्तों, आप सभी को पता है HP Police Constable 2021-22 का एग्ज़ाम जो है रिटन एग्ज़ाम काफ़ी नज़दीक है। तो ऐसे में आपको अच्छे से तैयारी करनी पड़ेगी, टॉपिक वाइज एक भी क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए। अगर कोर्सेज़ वगैरह आप JOIN करना चाहते हैं HP Police Constable 2021-22 के लिए, एक बार व्हाट्सएप ज़रूर कर लेना। और जो भी हम डिस्कस करते जाएंगे टॉपिक्स, आपको पीडीएफ फाइल्स मिलेंगी TELEGRAM चैनल के ऊपर 95 HP STUDIES। तो ये TELEGRAM चैनल है, सर्च करके इसको JOIN कर लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा। तो आज यहाँ पे टॉपिक है हमारा एसआई यूनिट्स, साइंस यानी कि फिजिक्स का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एक क्वेश्चन तो हर बार यहाँ से आता ही आता है और साइंस के 8 से 10 क्वेश्चन आपको इस एग्जाम में देखने को मिलेंगे, पुलिस कांस्टेबल 2021-22। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, सबसे पहले तो क्वांटिटी होगी कोई भी, फिर उसकी एसआई यूनिट होगी और फिर सिंबल होगा। ऐसे में क्वेश्चन तीन तरीके से ही बनता है एग्जाम में भी। कोई भी सिंबल दे दिया जाएगा और पूछ लिया जाएगा कि ये किसके लिए, मतलब किस क्वांटिटी के लिए होता है, या फिर उसकी एसआई यूनिट पूछी जा सकती है। कोई भी क्वांटिटी दे दी जाएगी एग्जाम में, उसका सिंबल पूछा जाएगा या एसआई यूनिट पूछ ली जाएगी। तो आपको तीन तरीके से ये चीज़ें पढ़नी है। अगर लेंथ आपको मापनी है, इस तरह से लेंथ मापनी है तो मीटर में आप मापते हैं और एम इसका सिंबल है। अगर मास आपको मापना है तो किलोग्राम और केजी इसका सिंबल है। स्टार्टिंग के जो हम पढ़ रहे हैं ये बहुत बार एग्जाम्स में पूछे गए हैं, लेकिन दोस्तों एग्ज़ाम का level day by day increase हो रहा है तो हमें टफ भी पढ़ने पड़ेंगे। मेरी कोशिश रहती है कि जो फ्रेशर्स हैं, जो आजकल ही जिन्होंने पढ़ना शुरू किया है, उन्हें भी अच्छे से पढ़ाऊँ और जो हाई लेवल के स्टूडेंट्स हैं जो काफ़ी टाइम से तैयारी कर रहे हैं उन्हें भी अच्छे से पढ़ाऊँ। तो उस वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। टाइम के लिए सेकेंड्स, वर्क और एनर्जी दोनों के लिए यूनिट है जूल, और ये सबसे ज़्यादा एग्जाम में पूछी गई है, तो जे सिंबल है इसका। इलेक्ट्रिक करंट जो है एम्पियर में मापा जाता है, ए। टेम्परेचर को बेसिकली हम केल्विन में ज़्यादा वैल्यू देते हैं, के इसके लिए। ल्यूमिनस इंटेंसिटी जो है कैंडेला इसके लिए है, सी डी। और ध्यान देना स्टूडेंट्स का ये भी क्वेश्चन आता है कि सर हिंदी में करवाइए वगैरह वगैरह। अब ध्यान दो, अगर एग्ज़ाम में आएगा कि कैंडेला जो है किसकी यूनिट है, तो ल्यूमिनस इंटेंसिटी जो है ऑप्शंस में होगा, तो उसको आप चूज़ कर सकते हैं। पेपर बाइलिंगुअल होगा तो इसमें आपको कोई भी ये नहीं होना चाहिए कि हिंदी में करवाओ। जब जब ज़रूरत पड़ेगी हिंदी में करवाने की तब आपको हिंदी में करवाया जाएगा, ठीक है। हालांकि हमारी कोशिश रहती है कि बाइलिंगुअल आपको करवाया जाए, लेकिन एसआई यूनिट्स जो हैं, ये टॉपिक जो है, ये अगर आप इंग्लिश में ही पढ़ो तो आपके लिए बेटर रहेगा। हिंदी में आप पढ़ोगे तो आगे जाके आपको परेशानी हो सकती है। एंगल के लिए रेडियन हम यूज़ करते हैं, आर ए डी सिंबल इसका।
उसके बाद है सॉलिड एंगल। सॉलिड एंगल जो है इसके लिए स्टेरेडियन या फिर एस आर। ये क्वेश्चन जो है अभी तक नहीं पूछा गया है कभी भी, लेकिन जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ level day by day increase हो रहा है एग्जाम्स का, तो हो सकता है कभी पूछा जाए। फोर्स का ये बहुत बार पूछा गया है, फोर्स न्यूटन एन, और एरिया जो है स्क्वायर मीटर, मीटर स्क्वायर, ठीक है। वॉल्यूम जो है क्यूबिक मीटर में मापा जाता है, एम क्यूब। स्पीड जो है मीटर पर सेकंड में मापी जाती है, M S raise power minus one. उसके बाद दोस्तों एंगल वेलोसिटी जो है ये रेडियन पर सेकंड में, आपको पता है एंगल जो है रेडियन में मापा जाता है। जब वेलोसिटी, वेलोसिटी जो है वो भी फाइंड आउट करनी हो एंगल की, तो per second, radian per second, R A D second per second, ठीक है। फ्रीक्वेंसी हर्ट्स में मापी जाती है, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। H Z. Moment of inertia, ये क्वेश्चन काफ़ी कम पूछा गया, लेकिन हाई लेवल एग्जाम्स का लेवल जैसे हाई हो रहा है उस हिसाब से हमें ये भी पढ़ना पड़ेगा। Moment of inertia kilogram square metre, K G M square. उसके बाद momentum kilogram metre per second, K G metre per second, ये भी नया क्वेश्चन है। इम्पल्स न्यूटन सेकंड में मापा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट है angular momentum kilogram square metre per second, kilogram metre per square per second जो है ये सिंबल है। प्रेशर जो है ये बहुत बार पूछा गया है, पास्कल। पावर जो है ये भी पूछी गई है बार बार एग्जाम में, तो बाट और डब्ल्यू से इसे डिनोट करते हैं, सिंबल है इसका। Surface tension newton per metre, तो न्यूटन पर मीटर यहाँ पे दिया गया है सिंबल। विस्कोसिटी तो newton second per square metre, तो यहाँ पे दिया गया सिंबल। थर्मल कंडक्टिविटी ये नया क्वेश्चन है, बाट पर मीटर डिग्री सेल्सियस, तो सिंबल भी दिया गया है। स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी जो है ये भी नया क्वेश्चन है। ये जो अभी लास्ट में हम डिस्कस कर रहे हैं ये तभी पूछे जाएंगे एग्जाम में जब एग्जाम का लेवल बहुत हाई होगा। ऊपर जो हमने डिस्कस कर लिया अगर इतना भी याद कर लोगे तो आपका काम चल जाएगा। Specific heat capacity joule per kilogram per kelvin इसका uh, वो है, एसआई यूनिट है, और सिंबल जो है यहाँ पे दिया गया है। इलेक्ट्रिक चार्ज ये बहुत बार पूछा गया है। इलेक्ट्रिक चार्ज जो है कूलम्ब सी से इसको डिनोट करते हैं। पोटेंशियल डिफरेंस जो है इसको वोल्ट से यानी कि अभी से डिनोट करते हैं। Electric resistance most most important ohm. उसके बाद इलेक्ट्रिकल कैपेसिटी जो है फैरेड से इसको एफ से डिनोट करते हैं। मैग्नेटिक इंडक्शन जो है हेनरी यानी कि एच।
मैग्नेटिक फ्लक्स जो है weber W B luminous flux ये बहुत बार पूछा गया है, तो ल्यूमेन से एल एम से, इंटेंसिटी ऑफ इल्यूमिनेशन लक्स यानी कि एल एक्स। तो इस तरीके से हम बहुत ही इंपॉर्टेंट एस आई यूनिट्स जो हैं उनको धीरे धीरे कवर कर रहे हैं। बस वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। मेरा बोलने का मतलब ये है कि अगर इस वीडियो को आप लास्ट तक देखते हो तो आगे किसी भी एग्जाम में कोई भी एसआई यूनिट आएगी आपकी कवर हो जाएगी। वेवलेंथ जो है इसको एंगस्ट्रोम ए से हम डिनोट करते हैं। एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंस, लाइट ईयर जो है दोस्तों सीधा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, लाइट ईयर का यूज़ हम क्यों करते हैं? एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंस को, मतलब जो आसमान है उसका डिस्टेंस मापने के लिए। तो एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंस जो है उसको लाइट ईयर में हम मापते हैं, एल बाई। हमने कवर कर लिया सारे के सारे एसआई यूनिट्स को और आपका ये टॉपिक बिल्कुल कवर हो गया। ऐसे ही हम बिल्कुल इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आगे डिस्कस करेंगे। बाकी कोर्सेज आपको चाहिए हो या फिर टेस्ट सीरीज चाहिए हो, क्वेश्चन पेपर्स चाहिए हो तो एक बार व्हाट्सएप जरूर कर लेना, पूरी जानकारी आपको व्हाट्सएप पर मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, बेल आइकन को प्रेस करके रखो। जय हिंद, जय हिमाचल।